हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? हो सब बहुत अच्छे होंगे, अच्छी चल रही होगी। हाँ जी, आइए आज मैं आप लोगों को IND AS 36 के 100% TYK कराऊंगा। सर कंसेप्ट का क्या रहने वाला है, क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी कंसेप्ट होंगे मैं उनका भी आपको रिवीजन कराऊंगा। लेकिन अगर आप 100% कंसेप्ट रिवाइज करना चाहते हैं IND AS 36 के, तो आप एक काम करें, मैंने इससे पहले एक वीडियो डाल रखी है, उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, उस वीडियो को एक बार जरूर देख लेना अपना। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आपको पहले एक बार वो रिवीजन वीडियो भी देखनी चाहिए, उसके बाद आप ये TYK कर सकते हैं, क्योंकि मैंने वहाँ पे आपको 100% कंसेप्ट रिवाइज करा रखे हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं। एक बात स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं आपको कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट कराऊं, इसलिए मेरी बॉलिंग स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, क्योंकि ये जो वीडियो है रिवीजन पर्पज के लिए है। आइए पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या लिखता है। Apex Limited is engaged in manufacturing of steel utensil. एक बात मैं आपको बता देता हूँ, सीजीयू का मतलब क्या है? कहता साहब सीजीयू का मतलब है बिजनेस की एंटिटी की वो स्मॉलेस्ट यूनिट जो largely independent cash flow generate करने की कैपेसिटी रखते हैं। ठीक है, सीजीयू क्या है? सीजीयू बिजनेस की वो छोटी छोटी यूनिट है जो independently largely cash flow generate करती है। ठीक, देखिए क्या लिखता है, Apex Limited is engaged in manufacturing of steel utensil. It owns a building for its headquarter. The building used to be fully occupied for internal use. आगे लिखता है, however recently the company has undertaken a massive downsizing exercise as a result of which one third of the building became vacant. One third building उन्होंने खाली करा ली। ठीक है, this vacant portion has now been given for on lease for 6 year. Sir ये जो खाली पोर्शन है ना, इसको लीज पे दे दिया कितने साल के लिए? 6 साल के लिए। Determine the CGU of the building. देखिए साहब, जो अभी भी बिल्डिंग का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो as a corporate asset use करना है, तो हम लोग क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे CGU of the building is Apex Limited as a whole. क्यों? क्योंकि जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो आपका क्या है, वो as a corporate asset use करना है। देखिए क्या लिखता है, CGU of the building is Apex Limited as a whole as the primary purpose of the building is to serve as a corporate asset. चलें, हाँ जी सर, आइए मैं एक काम और करता हूँ, हर क्वेश्चन को कराने से पहले ना आपको 10 से 15 सेकंड दे देता हूँ, आप उसमें क्या करेंगे, एक बार वीडियो को पॉज करेंगे और क्वेश्चन खुद से पढ़ेंगे, क्योंकि पढ़ेंगे क्वेश्चन तभी पढ़ेगा क्वेश्चन। जितना आप अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ेंगे ना उतना आप अच्छे से आंसर लिख पाएंगे, इसलिए हमेशा क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना चाहिए। ठीक है जी सर, पढ़िए क्वेश्चन 2।
कॉर्पोरेट असेट जो होती है वो असेट होती है जो इंडिपेंडेंट कैश फ्लो जनरेट नहीं कर पाती, लेकिन हाँ वो सीजीयू की मदद करती है, हेल्प करती है सब किसके लिए, कैश फ्लो जनरेट करने के लिए, ठीक है। अगर कॉर्पोरेट असेट आपके पास है तो दो टाइप की होती है, एक होती है एलोकेबल, एक होती है अनएलोकेबल। अगर कॉर्पोरेट असेट सर एलोकेबल है तो आप उसे क्या करेंगे, रीजनेबल बेस पे सीजीयू के अंदर एलोकेट कर देंगे, और अगर अनएलोकेबल है साहब तो वो आपके लिए क्या बन जाएंगे, लार्ज सीजीयू का पार्ट बन जाएंगे, ठीक। चलिए, ABC limited has three CGU, A B and C. आप एक काम और भी कर सकते हैं, जैसे मान लो मैंने आपको कंसेप्ट करा रखा है रिवीजन वीडियो के अंदर कॉर्पोरेट असेट का, आप उतना पार्ट सुन के ये क्वेश्चन कर सकते हैं। दो डिवाइस पे आप मतलब क्लास चला सकते हैं, एक पर रिवीजन वीडियो और एक पे ये वाले क्वेश्चन, ठीक, क्वेश्चन की वीडियो ना, या दोनों लिंक आप सेव कर सकते हैं। एक बार रिवीजन कर लिया वीडियो से और उसके बाद रिवीजन वीडियो से कंसेप्ट का, और उसके बाद क्वेश्चन कर लिया। देखिए ABC limited has three CGU, A B and C, the carrying amount of which as on thirty first March X one are as follows. Sir ये कैरिंग अमाउंट दे दिया जो सीजीयू है और ये उनकी यूजफुल लाइफ दे दी, ठीक है। ABC limited also has two corporate asset having a remaining useful life of twenty year, ठीक है। देखिए corporate asset X Y, carrying amount 600 200, the carrying amount of X can be allocated on a regional basis, pro rata basis to the individual CGU. तो सर ये तो आपकी एलोकेबल कॉर्पोरेट असेट होगी, हम इसे कैसे एलोकेट करेंगे? उसने बोला रीजनेबल बेसिस पे। रीजनेबल बेसिस यहाँ पे क्या बनेगा सर, एक तो आपका कैरिंग अमाउंट बन जाएगा, क्योंकि आपकी जो सीजीयू की लाइफ है वो अलग-अलग दे रखी है, तो हम क्या करेंगे, वेट निकालेंगे किसका, कैरिंग अमाउंट का विद यूजफुल लाइफ के साथ। अब बात समझिए, जो एक्स कॉर्पोरेट असेट है वो आपकी ट्वेंटी ईयर्स लाइफ है उसकी, ठीक है जी सर। अब टेन ईयर तो सर वो ए बी सी तीनों के द्वारा यूज होगी, लेकिन सर आफ्टर टेन ईयर क्या होगा, बी और सी ही केवल उसे यूज कर पाएंगे। तो हम लोग क्या करेंगे सर, वेटेड एवरेज निकालेंगे किसकी, कैरिंग अमाउंट की रिमेनिंग यूजफुल लाइफ के साथ, ठीक। चलिए corporate asset Y carrying amount two hundred है, the carrying amount of Y can not be allocated on a reasonable basis to the individual CGU. तो सर ये जो टू हंड्रेड है ये क्या बनेगा, ये आपके लार्ज सीजीयू का पार्ट बनेगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, entity as a whole recoverable amount के साथ कंपैरिजन करेंगे, जो रिवाइज कैरिंग अमाउंट होगा और जो भी इंपेयरमेंट लॉस होगा वो इसके अंदर चार्ज कर देंगे, ठीक। Recoverable amount as on thirty first March X one is as follows. CGU आपका एबीसी, एबीसी लिमिटेड है, रिकवरेबल अमाउंट आपका सर 600, 900, 1400 और 3200 है। Calculate impairment loss if any, ignore decimal. तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा साहब, कॉर्पोरेट असेट को एलोकेट करना पड़ेगा। अब वेटेड एवरेज कैसे निकलेगा, देखिए 500 इंटू टेन फाइव थाउजेंड आ गया जी सर। सेवन फिफ्टी इंटू ट्वेंटी आपका फिफ्टीन थाउजेंड आ गया और इलेवन हंड्रेड इंटू ट्वेंटी आपका ट्वेंटी टू थाउजेंड आ गया। तो जो रेशो बनेगी फाइव, फिफ्टीन और ट्वेंटी टू, अगर मैं परसेंटेज के हिसाब से बात करूँ तो ये टोटल आ जाएगा forty two, five divide by forty two percent, ये आपका इलेवन पॉइंट नाइन आ गया। तो राउंडिंग ऑफ की बात कर लेते हैं twelve percent, fifteen divide by forty two ये आपका थर्टी एट परसेंट, नहीं thirty six percent, sorry thirty six percent है, थर्टी फाइव पॉइंट सेवन वन है तो थर्टी सिक्स परसेंट आ गया। और ये आपका आएगा फिफ्टी टू परसेंट। तो हम क्या करेंगे, जो कॉर्पोरेट असेट एक्स है उसको इस रेशो में एलोकेट कर देंगे, ठीक है जी सर। तो सिक्स हंड्रेड इंटू आपका ट्वेल्व परसेंट, सेवेंटी टू इसमें ऐड हो जाएगा, टू वन सिक्स आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा, थ्री वन टू यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो आपका जो रिवाइज कैरिंग अमाउंट कितने से आएगा, वो आएगा फाइव सेवेंटी टू से nine six six one four one two, ठीक। अब क्या करेंगे, रिकवरेबल अमाउंट के साथ कंपैरिजन करेंगे। देखिए सर, हम रिकवरेबल अमाउंट के साथ कंपैरिजन करेंगे और जो भी इंपेयरमेंट लॉस आएगा उसे पहले एलोकेबल गुडविल के साथ एडजस्ट किया जाता है। यहाँ पे एलोकेबल गुडविल है नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे सर, सीजीयू में उसे एलोकेट कर देंगे इंक्लूडिंग कॉर्पोरेट असेट में in the ratio of their book value, ठीक है। तो सिक्स हंड्रेड क्या आ गया रिकवरेबल अमाउंट, तो there is no impairment loss. Recoverable amount अपना नाइन हंड्रेड है, तो सिक्सटी सिक्स का क्या आ गया अपना सर, ये आ गया इंपेयरमेंट लॉस, जिसे मैं क्या करूंगा सेवन फिफ्टी और टू वन सिक्स की रेशो में एलोकेट कर दूंगा, ठीक है जी सर। फोर्टीन हंड्रेड है तो ट्वेल्व आ गया, जिसे मैं क्या करूंगा इलेवन हंड्रेड और थ्री वन टू की रेशो में एलोकेट कर दूंगा। देखिए एक बार सोल्यूशन यहाँ से रेफर कर लेते हैं। ये अपनी परसेंटेज आ गई जी सर, ये कैरिंग अमाउंट आ गया जी सर, ये सर इंपेयरमेंट लॉस आ गया जी सर। ये देखिए सिक्सटी सिक्स है, टू वन सिक्स और सेवन फिफ्टी की रेशो में, टू वन सिक्स और सेवन फिफ्टी की रेशो में, इलेवन हंड्रेड और थ्री वन टू की रेशो में ट्वेल्व को, ये देखिए थ्री वन टू और इलेवन हंड्रेड की रेशो में, ठीक। अब जो अपनी कॉर्पोरेट असेट है उसमें बी में 15 का और सी में 3 का, 18 का तो इंपेयरमेंट लॉस कॉर्पोरेट असेट के अंदर आ गया, ठीक है। और सीजीयू के अंदर बी का 51 है और सी का 9 है, ये देखिए बी का, सी का और एक्स का। अब ये रिवाइज कैरिंग अमाउंट आ गया, हाँ जी सर। अब हम क्या करेंगे, जो रिवाइज कैरिंग अमाउंट आएगा उसमें 200 अनएलोकेबल कॉर्पोरेट असेट का ऐड कर देंगे तो 3072 आ गया, ठीक। अब यहाँ पे देखिए आपका जो recoverable amount for the business as a whole, क्योंकि कोई भी ऐसी कॉर्पोरेट असेट जो अनएलोकेबल है, जिसे हम रीजनेबल बेस पे एलोकेट नहीं कर पाते हैं, उसे हम लोग क्या करेंगे, लार्ज सीजीयू का पार्ट मान के उसकी इंपेयरमेंट की टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सर 3200 आपका रिकवरेबल अमाउंट है सीजीयू का, हाँ जी, तो यहाँ पे कोई इंपेयरमेंट लॉस नहीं है। एक मिनट के लिए मान लो कि यहाँ पे रिकवरेबल अमाउंट अपना होता, मान लो 3000 होता, तो 72 का जो इंपेयरमेंट लॉस है वो हम पूरा इसके अंदर चार्ज कर देंगे। सर बाकी हम क्यों नहीं चार्ज करेंगे, बेटा बात समझिए, अगर मैं बाकी असेट को इंडिपेंडेंट बेचूँगा तो सर वो एटलीस्ट इतने की तो बिके ही बिकेंगी, इसका मतलब वो अपनी तो रिकवरी कर ही लेंगी। तो यहाँ पे अगर रिकवरेबल अमाउंट कमा रहा है तो इट मीन्स क्या है कि वो वाई में वाई का इंपेयरमेंट लॉस है, ठीक है जी सर। बेटा क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, मैं आपको ये वाला क्वेश्चन IND AS 103 के साथ कराऊंगा, क्योंकि रिवीजन वीडियो में मैंने ना जो आपका बिजनेस कॉम्बिनेशन और इंपेयरमेंट वाला कंसेप्ट है वो पेंडिंग रखा है, क्योंकि मैं उसे IND AS 103 के साथ कराऊंगा। तो जब मैं IND AS 103 के आपको TYK कराऊंगा तो ये क्वेश्चन उसके साथ करा दूंगा, ठीक है जी सर। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देखिए एक बार, मैं एक बात बताता हूँ आप लोगों को, जो क्वेश्चन नंबर 5 है ना वो 4 के साथ ही कोरिलेट करके दे रखा है और वो रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस का है। आइए एक दो प्यारी प्यारी बातें डिस्कस करते हैं, उसके बाद क्वेश्चन 4 और 5 एक साथ डिस्कस करेंगे। सर इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल कब होगा? सबसे पहले सर आपके पास ऑलरेडी इंपेयरमेंट लॉस होना चाहिए। सेकंड, इस बात के इंडिकेशन एग्जिस्ट करते हो कि अब इंपेयरमेंट लॉस को आप रिवर्स कर सकते हैं, इट मीन्स क्या है कि इंडिकेशन आपके फेवर में आ गए हो, ठीक है, हाँ जी सर। सर आप इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल करेंगे अगर आपका जो रिकवरेबल अमाउंट है वो कैरिंग अमाउंट के कंपैरिजन में बढ़ गया है, ज्यादा आ गया, ठीक। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान देने वाली ये है कि आपका जो रिकवरेबल अमाउंट है वो कैसे निकलता है sir, higher of to fair value less cost to sell, और सेकंड आपका आएगा value in use. Value in use का मतलब क्या है कि आपके जो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है उसमें चेंज आ गया हो, ठीक। अगर मान लो सर आपके एक्सपेक्टेड कैश फ्लो में कोई चेंज नहीं आया है, fair value less cost to sell के अंदर सर कोई चेंज नहीं आया है, लेकिन फिर भी रिकवरेबल अमाउंट ज्यादा आ गया है due to passage of time. Due to passage of time का मतलब क्या होता है, देखिए सर इंपेयरमेंट लॉस के बाद मेरा रिवाइज कैरिंग अमाउंट आ गया, हाँ जी। अगले साल मैं क्या करूँ सर, इसके ऊपर डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन माइनस करके अमाउंट निकाल लूंगा, ठीक है। और यहाँ पे सर रिकवरेबल अमाउंट जो है वो कैसे निकलेगा, एक तरीके से सर आपका अनवाइंडिंग हो जाएगा भाई जो आपकी प्रेजेंट वैल्यू है उसका अनवाइंडिंग बन जाएगा। हाँ जी सर, जहां पे जैसे मान लो मैंने अगले पांच साल के लिए सर, अ, डिस्काउंट फैक्टर लिया था, अब पहले साल के कैश फ्लो खत्म हो जाएंगे एक साल के साथ, हाँ जी, अब अगले चार साल के स-, का डिस्काउंट फैक्टर लूंगा, ठीक है। तो एक तरीके से सर क्या होगा, जो चार साल के रिमेनिंग कैश फ्लो है उनका अनवाइंड हो गया, तो इसकी वजह से सर क्या होता है, आपका रिकवरेबल अमाउंट ज़्यादा आ जाता है। तो यहाँ पे IND AS 36 ये कहता है कि केवल पैसेज ऑफ टाइम की वजह से अगर रिकवरेबल अमाउंट ज़्यादा आ जाता है तो आप इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल नहीं करेंगे। सर हमें पता कैसे लगेगा, आपके एक्सपेक्टेड कैश फ्लो जो पहले थे उसके अंदर अभी कोई चेंज नहीं आया। It means क्या है सर, क्वेश्चन आपको ये बता रहा है कि एक्सपेक्टेड कैश फ्लो में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन पैसेज ऑफ टाइम की वजह से क्या हो गया है सर, रिकवरेबल अमाउंट ज्यादा आ गया, तो उस केस में आप इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल फिर नहीं करेंगे। आइए क्वेश्चन देखिए फोर क्या कहता है। A limited purchased a machinery of hundred crore on first April X one. The machinery has a useful life of five years. It has nil residual value. A limited adopt SLM of depreciation for depreciation depreciating the machinery. Following information have been provided as on 31st March X2. एक साल के बाद इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रखी है आपको। सर नील रेजिडुअल वैल्यू है, पाँच साल असेट की लाइफ है, तो आपने क्या किया, एक साल को के, के लिए असेट को डेप्रिसिएट कर दिया, तो 80 आ गया कैरिंग अमाउंट 31 मार्च एक्स टू को। ठीक है, आइए following information has been provided as on 31 March X two. Discount rate applicable, जो डिस्काउंट रेट होता है वो असेट स्पेसिफिक होता है और टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसिडर करता है, ठीक है, और प्री टैक्स रेट होता है। Fair value less cost to sell कितने से, 70 से, तो हम क्या करेंगे साहब, डिस्काउंट फैक्टर को यूज करके, क्योंकि चार साल बच गए यहाँ से, हाँ जी, और चार साल के बाद सर आपको एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू भी नहीं दे रखी, तो यही आपके एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है, इसकी हम क्या करेंगे, प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। कितनी है प्रेजेंट वैल्यू, एक बार यहाँ से चेक कर लेते हैं सर, 75.31, ओके, तो वैल्यू न्यूज कितनी है, 75.31, और आपका fair value less cost to sell कितने से, 70 से, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रिकवरेबल अमाउंट आपका 75.31 बन गया, ठीक है। उसका कंपेरिजन किसके साथ करेंगे, कैरिंग अमाउंट के साथ, और जो डिफरेंस है वो क्या आ जाएगा आपका, इंपेयरमेंट लॉस आ जाएगा। तो 80 माइनस 75.31, 4.69 का आपका इंपेयरमेंट लॉस आ गया। और रिवाइज कैरिंग अमाउंट कितने से आ जाएगा, 80 माइनस 4.69, 75.31। चलें, हाँ जी सर, आइए। Assuming in the above question as on 31st March X3, एक साल के बाद, there is no change in estimate future cash flow and discount rate. अब ये देखिए साहब, एस्टिमेट आपका फ्यूचर कैश फ्लो में कोई भी चेंज नहीं आया है। What it means, it means sir unwinding की वजह से अगर रिकवरेबल अमाउंट अपना ज्यादा आ गया तो हम इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल नहीं करेंगे। Fair value cost to sell कितने से, 40 करोड़ से। तो देखिए Fair value less cost to sell 40 crore. Value in use कैसे निकलेगा, जो आपके 3 साल की, क्योंकि यहाँ से 3 साल बच जाएँगे, 3 साल के रिमेनिंग कॉन्ट्रैक्चुअल कैश फ्लो है उसको सर 10% डिस्काउंट के हिसाब से प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, जो कि क्वेश्चन हमें निकाल के दे रखी होगी, एक बार चेक कर लेते हैं। यस सर, 67.84, तो 67.84 रिकवरेबल अमाउंट कितना है, 67.84, ठीक है। और कैरिंग अमाउंट कितने से आएगा सर, 4 साल लाइफ बची थी 31 मार्च एक्स टू को, हाँ जी, एक साल बीत गई तो एक साल का डेप्रीसिएशन, तो 75.31, ये आ गया 56.48, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो रिकवरेबल अमाउंट आपका ज़्यादा आ रहा है, लेकिन तब भी हम क्या करेंगे, इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि सर आपके एक्सपेक्टेड कैश फ्लो में कोई चेंज नहीं, सिर्फ और सिर्फ सर अनवाइंडिंग होने की वजह से क्या है, टाइम पास होने की वजह से क्या रिकवरेबल अमाउंट ज़्यादा आ गया, ठीक। अगर सर ये कॉन्ट्रैक्चुअल कैश फ्लो के चेंज होने की वजह से होता तो फिर क्या करते हैं हम लोग, बेटा फिर हम लोग इंपेयरमेंट लॉस का रिवर्सल करते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, पहले इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट निकालना पड़ता है, ठीक है। इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट कैसे निकलता है सब आपका, what would be the carrying amount if there was no impairment loss और recoverable amount whichever is lower, ठीक। चलिए रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस का आगे चल के क्वेश्चन है तो उसमें हम उस बात को डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। गुडविल अगर एक बार इंपेयर्ड हो जाती है उसका रिवर्सल नहीं होता, क्योंकि सर गुडविल उस टाइम तक की थी वो खत्म हो चुकी है। चलो एक बार मैं एक काम करता हूँ, इस क्वेश्चन में इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट भी डिस्कस कर लेता हूँ। देखिए आपका रिकवरेबल अमाउंट कितने से, 67.84 से, ठीक है। What would be the carrying amount if there was no impairment loss. देखिए आपने एसेट कितने खरीदी है, 100 की खरीदी थी, तो अब 2 साल बीत गए हैं तो सर 40 आ गई, कैरिंग अमाउंट आपका 60 होता तो सिक्सटी, 60 आपका इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट आ जाता, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 पढ़ेंगे, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या लिखता है, A Limited purchased an asset of rupees 100 lakh on 1st April X0. It has useful life of 4 year with no residual value. Recoverable amount of the asset is as follows. ये recoverable amount दे दी asset के, ठीक है। Cal-, sorry, calculate the amount of impairment loss और its reversal if any, 31 March X1, X2 and X3 को। आइए सबसे पहले बात करते हैं 31 मार्च X1 को। कैरिंग अमाउंट कितने से आएगा, 100, 100, 1 अपॉन 75, ये डेप्रिसिएशन आ गया। हाँ जी सर। रिकवरेबल अमाउंट कितने से है सर, आपका 60 से है, तो 15 आपका इंपेयरमेंट लॉस आ गया और रिवाइज्ड कैरिंग अमाउंट आएगा आपका Sir carrying amount minus impairment loss. मैं इस फॉर्मूले को बोलूँगा क्योंकि यही फॉर्मूला हमें फॉलो करना होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च एक्स टू को। देखिए कैरिंग अमाउंट अपना कितने से आएगा सर, सिक्सटी रिवाइज कैरिंग अमाउंट, हाँ जी। अब यहाँ से अगर आप देखेंगे तो जो असेट की लाइफ है वो तीन साल बच जाएगी, ठीक है। तो सिक्सटी वन अपॉन फोर्टी आ गया, ठीक है। रिकवरेबल अमाउंट कितने से है सर, फोर्टी से, नो इम्पेयरमेंट लॉस, ठीक। चलिए थर्टी फर्स्ट मार्च एक्स थ्री की बात कर लेते हैं सर। अब यहाँ से अपने दो साल बच गए तो ट्वेंटी, ठीक है। अब रिकवरेबल अमाउंट कितने से, ट्वेंटी एट से। सर हम लोग कंपैरिजन किसके साथ करेंगे, इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट के साथ। इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट कैसे निकलेगा सर, रिकवरेबल अमाउंट और what would be the carrying amount if there was no impairment loss. देखिए हंड्रेड के सेट थी, तीन साल बीत गए हैं, तो twenty five will be carrying amount if there was no impairment loss, ठीक है। तो लोअर कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव का क्या आ जाएगा साहब, इम्पेयरमेंट लॉस का रिवर्सल आ जाएगा। चले हाँ जी सर आइए, ये देखिए लास्ट में क्या है सर, रिवर्सल आ गया फाइव का। बाकी सॉल्यूशन हमने पूरा डिस्कस कर ही लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। आइए क्वेश्चन सेवन को डिस्कस करने से पहले दो तीन बातें डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अगर फॉरेन करेंसी में आपके कैश फ्लो है तो आप पता क्या करेंगे, फॉरेन करेंसी में वैल्यू इन यूज निकालेंगे और डिस्काउंट फैक्टर सर वहीं के रिस्क फैक्टर के हिसाब से लेके चलेंगे आप, ठीक है। सेकंड सर जो भी आपकी वैल्यू इन यूज फॉरेन करेंसी में निकल के आएगी, जिस दिन आप वैल्यू इन यूज निकालते हैं उस दिन का जो स्पॉट रेट होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, कन्वर्जन रेट ले लेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन सेवन देखिए, चलिए हाँ जी sir. On thirty first March X one X Y Z limited make following estimate of cash flow for one of its asset located in USA. तो सर हम क्या करेंगे, यूएसए के अंदर सर जो डिस्काउंट फैक्टर है वही कंसिडर करेंगे, ठीक है। ये कैश फ्लो आ गई, ठीक है। Following information has been provided, India का जो एप्लीकेबल डिस्काउंट रेट है फिफ्टीन परसेंट है, यूएसए का टेन परसेंट है, तो टेन परसेंट हम कंसिडर करेंगे क्योंकि देखिए हम asset specific risk factor consider करते हैं, तो जहाँ पे हम लोग उस असेट को यूज करके सर कैश फ्लो जनरेट कर रहे हैं तो वहाँ रिस्क फैक्टर ये है, ठीक। Exchange rate are as follows. Sir हमें वैल्यू न्यूज कब की चाहिए, थर्टी फर्स्ट मार्च एक्स वन की, तो थर्टी फर्स्ट मार्च एक्स वन की हम क्या करेंगे सर, एक्सचेंज रेट कंसिडर करेंगे, तो फोर्टी फाइव पे कंसिडर कर लेंगे, ठीक है। तो इनकी पीवी निकालेंगे by using ten percent as discount factor, ये देखिए ये पीवी आ गई, हाँ जी, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे सर, आपका exchange rate on rate when value in use is calculated. ये देखिए फोर्टी फाइव के हिसाब से हमने क्या किया, कन्वर्ट कर लिया इसको।
अगर एक से ज़्यादा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है तो हम लोग पता क्या करते हैं, उसकी वेटेड एवरेज निकालते हैं, ठीक है। एक बात। दूसरी बात, अगर डिस्काउंट फैक्टर सर मेरे ईयर वाइज अलग अलग आइडेंटिफाई हो पा रहे हैं तो हम अलग अलग कंसीडर करेंगे। आइए question number 8, cash flow is 100, 200 and 300 with probability of 10%, 60% and 30% respectively. Calculate expected cash flow. तो ये आ जाएगा सर आपका 10, 120 और 90, 220 आ गया, 220। चले हाँ जी सर, आइए। Cash flow of rupees 1000 may be received in 1 year, 2 year और 3 year with probability of 10%, 60%, 30%। तो पहले साल सर कितना से आएगा आपका 100, 600 और आपका 300। और डिस्काउंट फैक्टर फर्स्ट ईयर का कितना है 5%, तो 1 डिवाइड बाई 1.05, 0.9523, 24 आ जाएगा इवन राउंडिंग ऑफ करके, ठीक है, 238 है। अच्छा, 1 डिवाइड बाई 1.0525, 1 2 9027 और 3 इयर्स के लिए क्या है आपका 5.5% है, 1 2 3 8516। चलिए 8516। अच्छा, इन्होंने प्रोबेबिलिटी बाद में मल्टीप्लाई कर दी, सेम आएगा आंसर ना, मैं आपको आंसर टैली करा देता हूँ। देखिए 100 into point nine five two four, ninety five point two four, six hundred into point nine zero two seven, five forty one point six two, three hundred into point eight five one six, two double five point four eight, eight nine two point three four. अच्छा, इन्होंने 5 डेसिमल तक ले रखे हैं, ठीक है, इसलिए डिफरेंस आ गया। क्वेश्चन नंबर 10, बिल्कुल आसान सा बच्चों वाला क्वेश्चन है ये, 8 9 मतलब 8 की तरह ही है, तो आप इसको अपने आप कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन 11 कराऊँगा मैं आपको ना, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, एक बार पढ़ेंगे आराम से ना।
क्वेश्चन 11 को डिस्कस करने से पहले एक दो बातें आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं। सर क्या इंडिविजुअल असेट का इंपेयरमेंट हो सकता है? आंसर इज यस। दो कंडीशन पूरी हो। कंडीशन नंबर 1, सर उसके इंडिकेटर के इंडिकेटर एप्लीकेबल हो, मतलब एग्जिस्ट करते हो, उसके इंपेयरमेंट के इंडिकेटर एग्जिस्ट करते हो। और सेकंड सर उसका रिकवरेबल अमाउंट आप रीजनेबली आइडेंटिफाई कर पाए। तो उस केस में हम क्या करते हैं, इंडिविजुअल असेट को इंपेयर करके उसके बाद सीजीयू का पार्ट बनाते हैं, ठीक है। आगे सर सीजीयू के अंदर कभी-कभी क्या होता है, कुछ ऐसी असेट पार्ट होती हैं जिसके ऊपर IND AS 36 की एप्लीकेबिलिटी नहीं होती, जैसे आपका इन्वेंट्री है। अब इन्वेंट्री के ऊपर क्या लगेगा सर, IND AS 2 लगेगा, ठीक है। आपका ट्रेड रिसीवेबल है, उसकी मेजरमेंट कैसे होगी, एज पर IND AS 109 होगी। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर ऐसी असेट सर जिसके ऊपर IND AS 36 एप्लीकेबल नहीं होगा, उन असेट का बैलेंस रिस्पेक्टिव IND AS के अकॉर्डिंग निकालेंगे और जो भी इंपेयरमेंट लॉस होगा उसके साथ सर एडजस्ट वगैरह नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए एक बात और, अगर इंपेयरमेंट लॉस होता है और गुडविल आपके सीजीयू का पार्ट है तो हम लोग पहले क्या करेंगे, गुडविल को इंपेयर करेंगे, ठीक। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैंने क्लास के अंदर जो सॉल्यूशन करा रखा है मैं उसको कॉपी कर लेता हूँ और वो यहाँ शेयर कर लेता हूँ, आपकी अंडरस्टैंडिंग और अच्छी हो जाएगी, ठीक है जी सर। आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या लिखा देखिए। E Limited is a manufacturing company which deals into manufacture of cold drink and beverages. It is having various plant across India. हम एक काम करते हैं, पहले एक बार क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट पढ़ लेते हैं ताकि हम रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन सोचना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है, compute the impairment loss on CGU and carrying value of each asset after charging impairment loss for the year ending by providing all the relevant working note to arrive at such calculation, ठीक है। There is a machinery in the Baroda plant which is used for the purpose of bottling, ठीक है। There is one more machinery which is machinery B clubbed with machinery A, okay. एक मशीनरी ए है और उसके साथ मशीनरी बी मिलकर काम कर रही है, ठीक है। Machinery A can individually have an output and are sold independently in the open market, okay. Machinery B cannot be sold in isolation and without clubbing with machine A it cannot produce output as well. तो सर ए आपका अपने आप में एक इंडिविजुअल असेट बन गई साहब जो कैश जनरेट करती है, और ए और बी सर एक सीजीयू बन गया, ठीक है।
The company considering the this group of asset as a CGU and inventory amounting to lakh and goodwill amounting to 1.5 lakh is included in such CGU, ठीक है। तो सर हम लोग जो इन्वेंट्री लेंगे वो किसके अकॉर्डिंग लेंगे, एज पर IND AS 2, और कोई भी इंपेयरमेंट लॉस अगर होता है तो उसका इस वैल्यूएशन के साथ कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। चलिए, क्योंकि ये IND AS 2 के अकॉर्डिंग वैल्यू है और इन्वेंट्री के ऊपर IND AS 36 एप्लीकेबल नहीं होता। और हाँ, अगर कोई इंपेयरमेंट लॉस है तो पहले किसको एडजस्ट करेंगे सब, गुडविल को, ठीक है। Machinery A was purchased on first April 13 four rupees ten lakh. अब यहाँ पे देखिए सर, क्वेश्चन आपका किस डेट का दे रखा अभी नहीं बताया क्वेश्चन है ना, लेकिन एक बात बता दी कि जो मशीन ए थी ना, आपने क्या किया, फर्स्ट अप्रैल 13 को ली थी, ठीक है, कितने की, 10 लाख की, ओके। रेजिडुअल वैल्यू कितने से है, 50,000 से है, ठीक है। Machinery B was purchased on first April 15, okay, इसके 2 साल के बाद फर्स्ट अप्रैल 15 को मशीनरी बी ले ली, ठीक है। इसकी कॉस्ट कितने से है, 5 लाख से, नील रेजिडुअल वैल्यू, ठीक है। The useful life of the both machine A and B is 10 year, okay, 10 साल इसकी लाइफ है और इसकी लाइफ भी 10 ईयर है, ठीक है। देखिए, the companies expect following cash flow in the next 5 year pertaining to machinery A. अब यहाँ पे सर देखिए नेक्स्ट 5 ईयर के आपको कैश फ्लो दे दिए हैं, इसका मतलब सर 5 साल बीत चुके होंगे, ठीक है। तो हम ये बात कर रहे हैं कब की कर रहे हैं, 31 मार्च 18 की। तो कैरिंग अमाउंट कैसे निकलेगा, रिस्पेक्टिव IND AS के अकॉर्डिंग, जो सर आपका 16 बन जाएगा। तो हम मशीन ए पे क्या करेंगे, 5 साल का डेप्रिसिएशन लगाएँगे और मशीन बी पे क्या करेंगे, 3 साल का डेप्रिसिएशन लगाएँगे, ठीक है। The incremental borrowing rate of the company is 10%। अगर सर आपका असेट स्पेसिफिक रिस्क फैक्टर के हिसाब से डिस्काउंट रेट नहीं दे रखा तो हम कंपनी का बोरोइंग रेट भी ले लेते हैं, ठीक है। चलिए, वहाँ पे 3 ऑप्शन दे रखे, वो मैंने रिवीजन वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन कर रखे हैं, ठीक है। कैश फ्लो दे दिया मशीन ए के और यहाँ पे एक्सक्लूडिंग रेजिडुअल वैल्यू है, तो sir residual value machine A की कितनी है, 50,000 है। ये कहाँ लिखा हुआ साहब, ये देखिए, तो वो हम ऐड कर देंगे। ऑन 31 मार्च 18, लो साहब उसने डेट भी दे दी है। अगर वो डेट यहाँ पे ना भी देता तो भी हमने डेट आइडेंटिफाई कर ली थी। कैसे, मशीन ए की जो टोटल लाइफ है वो 10 ईयर है, ठीक है, जिसमें से क्या हुआ साहब, 5 ईयर बीत गए तो 5 ईयर बचे हुए थे। कैसे पता लगा सर आपको 5 ईयर बीत गए, देखिए रिमेनिंग कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो दे दिए 5 ईयर के, इसका मतलब 5 ईयर बीत गए, ठीक है। चलिए, On 31st March 18, the professional valuer have estimated that the current market value of machinery A is rupees 7 lakh. Sir हम लोगों को क्या चाहिएगा? रिकवरेबल अमाउंट। देखिए सबसे पहले काम करते हैं, मशीन ए का पहले कैरिंग अमाउंट निकालें, मशीन बी का कैरिंग अमाउंट निकालें। हाँ सर, तो पहले मशीन ए का और बी का कैरिंग अमाउंट निकाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे सर, मशीन ए का रिकवरेबल अमाउंट निकालेंगे। कैसे? हायर ऑफ टू, एक तो आपका वैल्यू न्यूज आ जाएगा, डिस्काउंट फैक्टर में टेन परसेंट कंसिडर कर लेंगे, ठीक है। और सेकंड आएगा सर आपका fair value less cost to sell. अब क्वेश्चन सर यहाँ पे देखिए, उसने बताया है कि जो प्रोफेशनल वैल्यूअर था उसने एस्टिमेट लगाया कि मशीन की वैल्यू सेवन लाख है। प्लीज ध्यान देना, अगर कोई डीकमीशनिंग लाइबिलिटी होती ना तो हमें फिर ये देखना पड़ेगा कि जो फेयर वैल्यू क्या वो असेट की है इंडिविजुअल या सर आफ्टर कंसिडरिंग आपका डीकमीशनिंग लाइबिलिटी है। अगर आफ्टर कंसिडरिंग डीकमीशनिंग लाइबिलिटी आपने फेयर वैल्यू निकाल रखी है तो फिर हम उससे माइनस नहीं करते, अदरवाइज हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, ठीक है। चलिए, the valuation fee was rupees one lakh. Sir generally क्या होता है, जो बायर होता है ना वो वैल्यूएशन फी देता है, तो हम इसे लेस कॉस्ट टू सेल में कंसिडर नहीं करेंगे। There is a need to dismantle the machinery before delivery it to the buyer. Okay, dismantle करना पड़ेगा, लेकिन सर ये देखिए ये असेट की मार्केट वैल्यू दे रखी है, तो हम क्या करेंगे, इसे भी माइनस करेंगे। डिसमेंटलिंग कॉस्ट वन पॉइंट फाइव से, ठीक है। स्पेशलाइज्ड पैक, पैकेजिंग कॉस्ट, अ, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से, ठीक है। और लीगल फीस सर पॉइंट सेवन फाइव। तो आपका जो fair value less cost to sell आ गया, fair value less cost to sell seven, one point five, point two five, point seven five, sir ये फोर पॉइंट फाइव आ गया। चले हाँ जी सर आइए, और आपका वैल्यू न्यूज डिस्काउंट फैक्टर के बेस पे निकाल लेंगे, ठीक है। The inventory has been valued in accordance with Ind AS 2। The recoverable value of the CGU is 10 lakh as on 31 March 18, ठीक है। अब सर ये जो कहानी दे रखी है ना, ये अगले साल की कहानी दे रखी है, तो इसके बारे में चर्चा बाद में करेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं साहब, क्वेश्चन की फर्स्ट रिक्वायरमेंट सिर्फ इंपेयरमेंट लॉस और रिवाइज कैरिंग अमाउंट तक है, तो हम पहले इतने क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सर, कैरिंग अमाउंट निकालेंगे मशीन ए का, मशीन बी का, इन्वेंट्री का कैरिंग अमाउंट सर हमें दे रखा कितने से, टू लाख से, और गुडविल सर हमें वन पॉइंट फाइव लाख से दे रखी, ठीक। तो मशीन ए का कैरिंग अमाउंट कैसे निकलेगा, देखिए टेन लाख की मशीन ए ली थी, हाँ जी, fifty thousand sir estimate scrap value है जी, तो divide by ten into five, four seven five sir उसके ऊपर डेप्रिसिएशन आ गया, तो five lakh twenty five lakh, five lakh twenty five thousand आपका carrying amount of machine A आ गया। ये देखिए सर, मैंने एक क्वेश्चन की जो रिक्वायरमेंट लिखवाई है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर इलेवन डाल देता हूँ, ठीक है, बुक में क्वेश्चन ये अलग है। Calculation of impairment loss and revise carrying amount as at thirty first March eighteen. देखिए carrying amount sir machine A का कितने से है सर, five lakh twenty five thousand से, ठीक है।
बी का सर कितने से, बी का कैरिंग अमाउंट निकाल लेते हैं। देखिए जो मशीन बी है सर वो आपने 5 लाख की ली थी, ठीक है, और अभी मशीन बी के सिर्फ 3 साल बीते हैं और उसका एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू 0 है, तो आपका 5 lakh divide by 10 into 3, 150 depreciation आ गया, तो 350 सर कैरिंग अमाउंट आ गया मशीन बी का। और ये इन्वेंट्री आ गई, ये गुडविल आ गई, ठीक है। और recoverable amount of the CGU कितने से आ गया, 10 लाख से आ गया, तो इंपेयरमेंट लॉस 225 का आ गया, जिसमें से पहले हमने किसे राइट ऑफ करना सर, गुडविल को राइट ऑफ करना, ठीक है। चलिए सर इस क्वेश्चन में अगर मशीन ए का अलग से रिकवरेबल अमाउंट रीजनेबल बेस पे आइडेंटिफाई नहीं हो पाता तो मैं पता क्या करता, जो ये 75,000 का इंपेयरमेंट लॉस आया ना, इसको मैं मशीन ए और बी की कैरिंग रेशो में एलोकेट कर देता। प्लीज इस वर्डिंग को दोबारा सुनो। अगर इस क्वेश्चन में मशीनरी ए का रिकवरेबल अमाउंट मैं रीजनेबल बेस पे आइडेंटिफाई नहीं कर पाता तो मैं पता क्या करता, इस 75,000 को एलोकेट कर देता मशीन ए और बी में, किस रेशो में, 525 और 350 की रेशो में। बिल्कुल ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं सर, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे मेरी बात ध्यान से सुनना। अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा सर, मशीन ए का रिकवरेबल अमाउंट अलग से दे रखा है, तो हम अलग से रिकवरेबल अमाउंट निकालेंगे और कंपैरिजन करेंगे मशीन ए के कैरिंग अमाउंट के साथ। तो जितना भी इंपेयरमेंट लॉस होगा पहले मशीन ए में डाल देंगे सर, बैलेंस आपका मशीन बी में चला जाएगा, ठीक। चलिए यहाँ पे एक बात समझने वाली है कि मशीन ए का रिकवरेबल अमाउंट कैसे निकलेगा सर, वैल्यू इन यूज और आपका fair value less cost to sell whichever is higher. Fair value less cost to sell हमने 450 निकाल लिया ऑलरेडी। वैल्यू इन यूज कैसे निकलेगा सर, ये एक्सपेक्टेड कैश फ्लो की present value by using discount factor as 10%। अब ये देखिए, ये मैंने कुछ वर्किंग नोट बना रखे हैं। Carrying amount of machine A, carrying amount of machine B, recoverable amount of machine A, sir ये आपका हायर ऑफ 2 निकलता है, fair value less cost to sell है, और वैल्यू इन यूज 50,000 ये देखिए कंसिडर कर रखे हैं, तो 489720 क्या आ गया, वैल्यू इन यूज आ गया। तो जो रिकवरेबल अमाउंट आएगा मशीन ए का वो हायर ऑफ 2 आएगा, तो 450 और 489720, तो 489720 बन गया, ठीक है। रिकवरेबल अमाउंट आ गया 489720, ठीक। तो इंपेयरमेंट लॉस निकालेंगे मशीन ए का, 35280 आ गया, ठीक। चलिए 35280 सर मशीन ए में हम इंपेयरमेंट लॉस चार्ज कर देंगे, बाकी बी में चार्ज कर देंगे 3927720, ठीक है। ये देखिए, तो ये अपनी रिवाइज कैरिंग अमाउंट आ गई। प्लीज ध्यान देना, जो मशीन ए है ना, इसकी लाइफ अभी 5 ईयर बची हुई है। एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू 50,000 ही कंसिडर करेंगे, एक्सेप्ट अगर कोई चेंज आता है, ठीक। मशीन बी की जो लाइफ है वो 7 ईयर बची हुई है और एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू यहाँ पे हम 0 कंसिडर करेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है। Compute the prospective depreciation for 18-19 of, of the above asset. आइए 18-19 का डेप्रिसिएशन निकालेंगे। ये देखिए 489720, ठीक है, माइनस 50,000, ठीक है, डिवाइड बाई 5, 87944। ये देखिए चलें, हाँ जी सर, आइए मशीन बी की बात कर लेते हैं। आपका 310280 डिवाइड बाई सेवन, क्योंकि एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू यहाँ पे कुछ है नहीं, तो 44326, 44326, ठीक जी सर। अब हम कैरिंग अमाउंट 31 मार्च 19 पर निकालेंगे। देखिए सर, मशीन ए और बी का ये कैरिंग अमाउंट आ गया। कैसे निकालेंगे sir? This one minus depreciation for the year 18-19, this one minus depreciation for the year 18-19। ये देखिए, ये मैंने माइनस करके यहाँ पे दिखा रखा है, तो ये आपका कैरिंग अमाउंट आ गया, ठीक है जी सर। इन्वेंट्री के बारे में कुछ नहीं कह रखा है, तो हमने सेम कैरिंग अमाउंट ले लिया। गुडविल का सर कैरिंग अमाउंट नील हो चुका है, और गुडविल अगर एक बार इंपेयर्ड हो जाती है तो उसका रिवर्सल नहीं होता, ठीक। आइए क्वेश्चन आगे देखते हैं। क्वेश्चन बहुत बढ़िया, देखिए compute the carrying value of CGU as at 31 March 19। अब सर कैरिंग वैल्यू कैसे निकलेगी? सर हमें ये चेक करना पड़ेगा। वैसे तो कैरिंग वैल्यू हमने निकाल दी, लेकिन क्वेश्चन में आगे इन्फॉर्मेशन दे रखी है रिवर्सल की। अगर क्वेश्चन में आगे रिवर्सल की इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी होती तो क्वेश्चन खत्म हो जाता, लेकिन सर क्वेश्चन यहाँ पे आगे इन्फॉर्मेशन दे रखी है, क्या देखिए, in the next year the company has done the assessment of recoverability of the CGU and found that the value of CGU 1 is 11 lakh. ये देखिए सर, यहाँ पे आपका रिकवरेबल अमाउंट जबरदस्त तरीके से बढ़ गया है, ठीक है। Recoverable value of machine A 450 है और कंबाइंड ए एंड बी कितने से 760 से। अब आप यहाँ पे बात समझिए, तो जो मशीन बी और ए है उन दोनों का रिकवरेबल अमाउंट 760 से है, ए का 450 से है, तो मशीन बी का रिकवरेबल अमाउंट कितने से आएगा? माइनस कर देंगे सर आपका 450, सर ये 310 आ गया। अब रिवर्सल ऑफ इंपेयरमेंट लॉस कैसे निकलेगा? इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट, वर्डिंग सुनना, incremental carrying amount minus carrying amount. Incremental carrying amount कैसे निकलेगा सर? वो निकलेगा, ए और बी की बात कर लेते हैं, हालाँकि मैंने वर्किंग दिखा रखी है, मैं साथ साथ वर्किंग करके दिखा देता हूँ आपको। 450, 310, इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट निकलेगा recoverable amount on the date of reversal of impairment loss, ठीक है, ओ आर और what would be the carrying amount if there was no impairment loss? तो कैरिंग अमाउंट वुड बी, देखिए मशीन ए कितने की थी सर? 10 लाख की थी, ठीक है। 50,000 सर एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू कितनी होगी? 950 होगी, हाँ जी। तो 950 डिवाइड बाय 10 इंटू 6, सर 570 इसके ऊपर हम क्या करते हैं? डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं, ठीक है। तो 10 लाख माइनस 570, क्योंकि एक साल और बीत गया ना यहाँ पे। If there was no impairment loss carrying amount would be 430, ठीक है। आगे देखते हैं, मशीन बी की बात कर लेते हैं। मशीन बी कितने की ली थी सर? मशीन बी हमने ली थी 5 लाख की, ठीक है। तो 4 साल बीत गए, तो थ्री लाख सर उसका कैरिंग अमाउंट होता। तो लोअर कौन सा आ गया सर, ये आ गया। तो फोर थर्टी माइनस जो कैरिंग अमाउंट है, ये देखिए सर फोर थर्टी माइनस आपका four zero one seven seven six, तो रिवर्सल आ गया टू टू एट फोर से, और रिवाइज कैरिंग अमाउंट आपका फोर थर्टी आ गया। ये देखिए sir two two eight four, two eight two two four, sorry two two eight four नहीं, टू एट टू टू फोर, ठीक है sir two eight two two four, ठीक। और ये सर थ्री लाख है, three lakh minus two six five nine five four, sir three four zero four six, ये थ्री लाख आ गया, ठीक। ये मैंने यहाँ पे प्रॉपर कैलकुलेशन करा रखी है कि आप इंक्रीमेंटल कैरिंग अमाउंट कैसे निकालेंगे, lower of two recoverable amount, carrying amount if there was no any impairment loss, ठीक। चलें, हाँ जी सर आइए, तो ये आपका फाइनल आंसर बन जाएगा। एक बार देख लीजिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलें, हाँ जी सर आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया। पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। एक छोटी सी बात डिस्कस कर लेते हैं। सर वैल्यू इन यूज का मतलब क्या है? सर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो की प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। एक्सपेक्टेड कैश फ्लो का मतलब क्या है कि जो असेट आपके पास आज है उससे आप नेट कैश फ्लो कितने जनरेट करेंगे। देखिए एक छोटी सी बात लॉजिकली समझते हैं। मेरे पास ये असेट आज इस पोजीशन में है, ठीक है सर। अब मैं ना प्लान कर रहा हूं कि मैं क्या करूंगा, यहां जाके ना इस असेट को अपग्रेड करा दूंगा। तो अब इसके बाद मेरे कैश फ्लो बढ़ जाएंगे, तो जो कैश फ्लो बढ़ेंगे ना वो अपग्रेडेशन की वजह से बढ़ेंगे, इसलिए सर उनको हम कभी भी कंसिडर नहीं करते। मतलब इस असेट को यूज करने से जो कैश फ्लो आएंगे या इस असेट को यूज करने से जो कैश फ्लो जनरेट करने के लिए कैश आउटफ्लो करने पड़ेंगे पड़ेंगे वो कंसिडर करेंगे। इस असेट को सब जब डिस्पोज करेंगे तो उससे सर जो कैश फ्लो आएंगे उसे कंसिडर करेंगे, बिल्कुल ठीक है। लेकिन सर अगर हम फ्यूचर रिस्ट्रक्चरिंग की प्लान कर रहे हैं तो सर कैश फ्लो फिर वो कंसिडर नहीं होंगे। अगर हम सर फ्यूचर में इसे रिस्ट्रक्चर करेंगे, इससे मेरे कैश फ्लो बढ़ेंगे या मेरी सर कैश फ्लो आउटफ्लो की सेविंग होगी, उनको कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि वो रिस्ट्रक्चरिंग की वजह से आए हैं, ठीक है। इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल असेट और लाइबिलिटी, जैसे मान लो हमने पहले ऑलरेडी माल बेच रखा था, इससे पहले यहाँ पे गुड्स बना के बेचे थे, असेट यहाँ पे हम वैल्यू न्यूज निकाल रहे हैं, तो सर वो जो फाइनेंशियल असेट है या हमने माल परचेज कर रखा था वो जो फाइनेंशियल लाइबिलिटी उसे हम कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक। चलिए, हाँ रूटीन में अगर हमें कोई खर्चा इनकर करना पड़ रहा है to maintain the asset in the same same position, तो हम लोग क्या करेंगे फिर उसे कंसिडर करेंगे। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, आइए शुरू कर लेते हैं। देखिए क्या लिखते हैं, E limited owns a machine used in manufacture of स्टीयरिंग व्हील, एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, फाइनेंसिंग एक्टिविटी के कैश फ्लो हम कंसीडर नहीं करते क्योंकि वो भी इंडिपेंडेंट होते हैं सब, ठीक, चाहे इनफ्लो या outflow, which are sold directly to major car manufacture, ठीक है। The machine was purchased on first April X one at a cost of five lakh through a vendor financing arrangement on which interest is being charged at the rate of ten percent per annum. मैं आपको बता देता हूँ इंटरेस्ट कॉस्ट हम कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि फाइनेंसिंग एक्टिविटी से आई है, ठीक। एक बार क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट देख लेते हैं। टैक्स के रेट थर्टी परसेंट एज्यूम करना आपने। What is the value in use, तो वैल्यू इन यूज कैसे निकलेगा साहब, आपके expected net cash flow by multiplying of the discount factor, मतलब प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, ठीक है जी सर, डिस्काउंट फैक्टर, ठीक। चलिए एक्सपेक्टेड जो भी नेट कैश फ्लो है उसकी प्रेजेंट वैल्यू आपकी वैल्यू इन यूज कहलाएगी, ठीक। ये पॉइंट अपने लिए इरेलीवेंट बन गया। During the year end thirty first March X three, और इसने अपने से वैल्यू इन यूज का मांगी है, इसने अभी यहाँ पे कोई डेट की बात नहीं की है और यहाँ पे अभी तक कोई डेट की बात नहीं की, ठीक है। During the year ended thirty first March X three, E limited sold ten thousand steering wheel at a selling price of one ninety per wheel. Okay, thirty first March X three तक, मतलब उस साल में, ड्यूरिंग द ईयर लिखा ना तो एक्स टू एक्स थ्री, ठीक है। उसने क्या किया, टेन थाउजेंड अपने प्रोडक्ट बेच दिए और सेलिंग प्राइस वन नाइन्टी के हिसाब से, ठीक है। आगे देखिए, हम जो भी एक्सपेक्टेड कैश फ्लो लेते हैं वो रिसेंट बजट के बेस पे लेते हैं और एक्सटर्नल इंफॉर्मेशन को सर ज़्यादा वेटेज देते हैं, ठीक। The most recent financial budget approved by E limited management covering the period first April X three से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च एक्स एट तक, including that the company expect to sell each steering wheel for two hundred during three four, the price rising in later year in line with a forecast inflation three percent per annum. Okay, तो थ्री फोर से लेके सर हमें एट तक एक तरीके से क्या करना है, वैल्यू न्यूज निकालना है। थ्री फोर में सर जो अपना सेलिंग प्राइस है वो टू हंड्रेड है और वो हर साल थ्री थ्री परसेंट से बढ़ जाएगा। चलिए, during the year thirty first March X four, E limited expect to sell ten thousand steering wheel, the number is forecast to increase by five percent each year until thirty first March X eight. आइए अब यहाँ से हम एक तरीके से क्वेश्चन का सॉल्यूशन स्टार्ट कर लेते हैं। टेन थाउजेंड व्हील बेचोगे आप कब, फोर में, थ्री फोर में, ठीक है। उसके बाद हर साल फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट, तो फोर फाइव में टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये स्टोरी दे रखी है कि आपका कैश फ्लो में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए ten thousand, ten thousand five hundred plus आपका आएगा five percent, one one zero two five plus five percent, one one five seven six plus five percent, one two one double five. चलिए प्राइस पर यूनिट आपका कितना था, टू हंड्रेड था, और वो थ्री परसेंट से हर साल क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो टू हंड्रेड पहले साल आ गया थ्री फोर में, हाँ जी, plus three percent two zero six plus three percent आपका two one two rounding off कर रखा है, plus three percent two one eight point five four तो टू वन नाइन आ गया, टू टू फाइव। तो ये आपके एस्टिमेट कैश फ्लो आ गए जो आपको सेल से मिलेंगे, ठीक है जी सर। आगे देखिए, तो वैल्यू न्यूज के लिए ये पॉइंट इरेलीवेंट था, ये पॉइंट सर पास्ट पॉइंट हो गया, तो मेरे लिए ये भी इरेलीवेंट हो गया। इस पॉइंट को मैंने कंसिडर कर लिया, ठीक है, इस पॉइंट को मैंने कंसिडर कर लिया, ठीक है। E limited estimate that each steering wheel cost one sixty to manufacture, जिसके अंदर सर ये बाइफर्केशन दे रखा है, ठीक है। और ये जो कॉस्ट राइज है सर ये हो जाए, मतलब कॉस्ट जो है एक्सपेक्टेड प्राइस है वन परसेंट फोर फाइव में, तो वन सिक्सटी सर आपका थ्री फोर में आ गया, ठीक है। और आपका फोर फाइव में कह रहा है कि वन परसेंट से राइज हो जाएगा, उसके बाद से टू परसेंट से राइज हो जाएगा, तो वन सिक्सटी प्लस वन परसेंट बिल्कुल ठीक है, plus two percent plus two percent plus आपका टू परसेंट। चले हाँ जी सर आइए, अब ये कॉस्ट आ जाएगी इससे मल्टीप्लाई करके क्वांटिटी से ना, ये कैश के आउटफ्लो आ गए। चलिए, during the year X five X six the machine will subject to regular maintenance. Sir regular maintenance आ जाएगी क्योंकि वो एग्जिस्टिंग मशीन के ऊपर ही है, तो फिफ्टी थाउजेंड सर रूटीन के खर्चे आ जाएँगे। ये देखिए आउटफ्लो आ गया आपका फाइव सिक्स के अंदर। In X three X four E limited expect to invest in new technology. Sir आप मशीन को अपग्रेड कर रहे हैं टेक्नोलॉजी के साथ, सर कंसीडर नहीं करेंगे, और उसकी वजह से सर जो भी इंपैक्ट आएँगे उसको भी कंसीडर नहीं करेंगे। E limited is depreciating the machine using the S L M over the machine ten year estimate useful life. Sir depreciation आपकी नॉन कैश आइटम है तो हम उसे कंसिडर नहीं करेंगे। The current estimate based on the similar asset that have reached at the end of the useful life of the disposal proceeds from the selling the machine eighty thousand net of disposal cost, ठीक है। तो एटी थाउजेंड सर हम क्या करेंगे, after the end of the useful life of the asset उसे कंसिडर कर लेंगे। E Limited has determined a pre-tax discount rate 8% which reflect the market assessment of the time value of money and risk associated with the asset. Sir asset specific और time value of money consider करते हुए जो डिस्काउंट फैक्टर उसे हम यूज करते हैं, क्वेश्चन ने वही दे रखा है। तो ये देखिए आपका सी पॉइंट और आपका डी पॉइंट, ये आपके कैश फ्लो आ गए, ये आपके कैश के आउटफ्लो आ गए, ये आपके नेट कैश फ्लो आ गए, ये डिस्काउंट फैक्टर आ गया, तो ये वैल्यू इन यूज आ गया, ठीक जी सर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है।
आइए मिलके पढ़ते हैं क्या लिखता question. PQR Limited is the company which has performed well in the past, but one of its major asset, an item of equipment, suffered a significant and unexpected deterioration in performance. Management expect to use the machine for further 4 year after 31st March X6, but at reduced level. ठीक है, तो सर ये आपका इंडिकेशन आ गया इम्पेयरमेंट का। The equipment will be scrapped after 4 year. ठीक है, तो 4 ईयर अभी रिमेनिंग यूजफुल लाइफ बची हुई है। The financial accountant for PQR Limited has produced a set of cash flow projection for the equipment for the next 4 year, ranging from optimistic to pessimistic. ठीक है, CFO thought that the projection were too conservative and he intend to use the highest figure each year. ठीक है, these were as follows. तो सर ये तो आपके एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ गए। ठीक है, इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, लास्ट वाले में ये कंसिडर करना पड़ेगा कि ये देखना पड़ेगा कि सर एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू थी या नहीं थी, अगर है तो कंसिडर कर रखी नहीं कर रखी। चलिए, मतलब एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू है या नहीं है, अगर है तो हमें कंसिडर करनी चाहिए, वो कंसिडर करके ले रखा नहीं ले रखा। अगर कुछ भी नहीं कर रखा तो हम ये मान के चलेंगे कि जो असेट की एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू उसे कंसिडर नहीं कर रखा। ठीक, the above cash inflow should be assumed to occur on the last day of the each financial year. The pre tax discount rate is 9%. Okay, the machine could have been sold at 31st March 6 for 6 lakh and related selling expenses in regard could have been 96,000. तो 5 लाख 4,000 सर आपका क्या आ गया, आपका आ गया fair value less cost to sell. ठीक है, the machine had been revalued previously as at 31st March X6 at an amount of 36 was held in revaluation surplus in respect of the asset. हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, इंपेयरमेंट लॉस को पहले एडजस्ट करते हैं अगर कोई भी रिवैल्यूएशन सरप्लस का बैलेंस है उसके साथ। ठीक, और उसके बाद अगर इंपेयरमेंट लॉस बचता है उसे हम पी एंड एल अकाउंट में लेके जाते हैं। The carrying value of the asset at 31st March X6 was rupees 660. Okay, estimate scrap value वगैरह के बारे में क्वेश्चन ने कुछ कह नहीं रखा तो जीरो ही होगी साहब। ठीक है, the Indian government has indicated that it may compensate. Please ध्यान देना, गवर्नमेंट कह रही है कि वो शायद कंपनसेट कर दे। सर गवर्नमेंट ग्रांट को हम कब रिकॉर्ड करते हैं? गवर्नमेंट ग्रांट को हम रिकॉर्ड करते हैं सर जब आपके पास क्या होती है, रीजनेबल एश्योरेंस आ जाती है। क्या रीजनेबल एश्योरेंस आ जाती है? एक तो ये कि जो भी एंटिटी को कंडीशन कंप्लाई करनी है in regard to receiving of government grant वो पूरी कर देगी, और सेकंड सर ग्रांट का अमाउंट रिसीव हो जाएगा। तो यहाँ पे सर सिर्फ गवर्नमेंट इंडिकेट कर रही है, मतलब there is no reasonable assurance, तो गवर्नमेंट ग्रांट तो हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे IND AS 20 के अकॉर्डिंग। ठीक है, IND AS 20 क्या कहता है सर, गवर्नमेंट ग्रांट को आप केवल तब रिकॉर्ड करेंगे जब आपको रीजनेबल, रीजनेबल एश्योरेंस आ जाती है कि एक तो जो कंडीशन है in relation to government grant वो आप पूरी कर देंगे और आपको सर जो ग्रांट है उसका पैसा मिल जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे sir there is no reasonable assurance, तो no government grant recognised as per IND AS 20। ठीक, The Indian government has indicated that it may compensate the company for any loss in value of the asset up to its recoverable amount. ठीक है, calculate impairment loss if any and revise depreciation of the asset. Also suggest how impairment loss if any would be set off and how compensation from government grant. तो गवर्नमेंट ग्रांट का कंपनसेशन तो रिकॉर्ड नहीं करेंगे। IMPAIRMENT LOSS को पहले किसके साथ एडजस्ट करेंगे, रिवैल्यूएशन सरप्लस के साथ। तो हमें क्या करना है सबसे पहले सर, इनकी डिस्काउंटेड वैल्यू निकालनी, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी, ठीक है। आइए, ये क्वेश्चन ने सर प्रेजेंट वैल्यू निकाल के दे दी, वैल्यू न्यूज, ठीक है, और अपना कैरिंग अमाउंट 660 है, बिल्कुल ठीक है, और फेयर वैल्यू लेस कॉस्ट चल के था फाइव लाख फोर थाउजेंड था, ठीक है, तो वैल्यू न्यूज ज़्यादा है, हाँ जी, तो आपका जो IMPAIRMENT LOSS है कितने से आएगा, 660 माइनस five double eight two three zero, sir seven one seven seven zero का IMPAIRMENT LOSS आ गया, जिसमें 36,000 हम किसके साथ एडजस्ट कर देंगे, रिवैल्यूएशन सरप्लस के साथ, 35770 पी एंड एल अकाउंट में चला जाएगा, ठीक है। चलिए, और जो अपना रिवाइज कैरिंग अमाउंट वो कितने से आ जाएगा सर, 588230 से, अभी 4 साल असेट की लाइफ बची हुई है, डिवाइड बाई 4, तो डेप्रिसिएशन आ जाएगा आपका 147058, ठीक है। चलिए, ये एक्सप्लेनेशन दे रखी है about revaluation surplus. Next question discuss करते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, पढ़िए जल्दी से, आइए मिलकर पढ़ते हैं। On 1 January year 1, entity Q purchased a machine costing 240 with an estimate useful life of 20 year and an estimate zero residual value. Okay, तो 240 है। डेप्रिसिएशन सर आप कितने साल में करेंगे, 20 इयर्स में डेप्रिसिएशन चार्ज कर लेंगे, ठीक है जी सर। एस्टिमेट स्क्रैप वैल्यू 0 है। Depreciation is computed on SLM, ठीक है। The asset has been revalued on 1 January year 3 to 250। Sir third year में जाके आपने क्या किया, फर्स्ट डे पे आपने इसे रिवैल्यू कर दिया, तो इसका मतलब सर कैरिंग अमाउंट कैसे निकलेगा, 2 साल का डेप्रिसिएशन उसमें से माइनस कर देंगे, तो ये आपका आ जाएगा 240 डिवाइड बाई 20 इंटू 2, 2,16,000 आ गया, ठीक है सर। ये आपका कैरिंग अमाउंट आ गया थर्ड ईयर के फर्स्ट डे पे, ठीक है। और आपको उसने बताया साहब कि जो फेयर वैल्यू है वो 250 है, but with no change in useful life of that date, ठीक है। तो 250 पे आपने क्या किया, रिवैल्यू कर लिया, तो 34,000 आपका रिवैल्यूएशन सरप्लस में आ जाएगा। असेट की लाइफ में कोई चेंज नहीं आया, तो 250 को आप क्या करेंगे, 18 ईयर के हिसाब से डेप्रिसिएट कर देंगे, आपका डेप्रिसिएशन का अमाउंट बढ़ जाएगा। तो क्या आप एडिशनल डेप्रिसिएशन के बराबर रिटेन अर्निंग में अमाउंट ट्रांसफर करेंगे या इसे एज इट इज रखेंगे, आपकी पॉलिसी के ऊपर डिपेंड करता है। क्वेश्चन में लास्ट में देखेंगे तो क्वेश्चन ने लिख दिया साहब, during the course of utilization of machine the company did not opt to transfer part of the revaluation surplus to retained earning, ठीक है। तो इसका मतलब रिवैल्यूएशन सरप्लस का अमाउंट हमारा सेम रहेगा, ठीक। चलिए On first January year 4 an impairment review showed the machine recoverable amount to be 1 lakh and estimate remaining useful life of 10 year. अब देखिए यहाँ पे असेट की लाइफ कितनी बच गई थी, 18 ईयर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे सर, 18 ईयर के हिसाब से एक साल का डेप्रिसिएशन लगाएँगे, तो बैलेंस आ गया 236111, ठीक है। अब सर ईयर फोर्थ के फर्स्ट डे पे इंडिकेटर थे IMPAIRMENT के और रिकवरेबल अमाउंट 1 लाख आया है, तो IMPAIRMENT लॉस कितने से आएगा सर, 136111 से। अब इस IMPAIRMENT लॉस को हम पहले क्या करेंगे सर, रिवैल्यूएशन सरप्लस के साथ एडजस्ट कर लेंगे और बैलेंस सर जो आएगा 102111 वो आपके पी एंड एल अकाउंट में चार्ज हो जाएगा, ठीक जी सर। देखिए क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट देखते क्या क्या है सबसे पहले। और अब सर असेट की लाइफ क्या है, 10 ईयर बच गई, तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट सर अपना 1 लाख है और लाइफ अपनी 10 ईयर बची हुई है असेट की, ठीक है। Calculate the carrying amount of the machine on 31st December year 2 and the revaluation surplus arising on 1st January. तो सर कैरिंग अमाउंट आपका कितने से आएगा, 216 से आएगा और रिवैल्यूएशन सरप्लस आपका 34,000 से आएगा। सॉल्यूशन में देख लेते हैं एक बार। चलिए, the carrying amount of the machine on 31st December year 3 immediately before the impairment, ये देखिए साहब ये वाला अमाउंट आ गया। चले हाँ जी sir, impairment loss recognised in the year to thirty first December year 4 and its treatment thereon. देखिए सर आपके IMPAIRMENT लॉस सर कितना आएगा सर, 136111 था जिसमें 34,000 हमने रिवैल्यूएशन सरप्लस के साथ एडजस्ट कर दिया और बाकी सर 102 आपका पी एंड एल अकाउंट में आ जाएगा। चले हाँ जी सर आगे देखिए, डेप्रिसिएशन चार्ज ईयर 4 का, तो सर 1 लाख, अभी लाइफ सर 10 ईयर बच गई है तो 10,000 आ गया ईयर 4 का डेप्रिसिएशन। चलिए मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, इसी के साथ IND AS 36 के TYK खत्म होते हैं। बड़ी जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, all the best, God bless you. और हाँ, इस बार एग्जाम पार।